हेलो स्टुडेंट्स वेल्कम बैक तु मैं यूट्यूब चैनल इफ अगर आप लोगोंने मेरा चैनल सुब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज रएड बटन पर क्लिक कर लिजिए और मेरा चैनल सुब्सक्राइब कर लिजिए साथे साथ बेल आइकन पर भी प्रेस कर कि आधम देखेंगे एक मैनेज्मन का कॉश्चन पेपर बीसी नर्सिंग फोर्थ हीयर का कॉश्चन पेपर है यह तुथाउजन एटीन का सबसे पहले हम देख लेंगे टोटल सैवंटी फाइव मार्क्स का कॉश्चन पेपर आता है एक एक करके हम सारे कॉश्चन डिस्केस कर लेंगे 3-hour का टाइम डियूरेशन है थी यह एवन आतेम्स करना रहता है कॉश्चन नंबर फॉर्स बेख लेंगे कॉश्चन नंबर फॉर्स में जो इह नंबर का उप्शन है उसमें पूछा हुआ है define planning planning आपको 2 marks में define करना है B number के option में पूछा हुआ है describe the characteristics of planning 7 marks में 7 marks में आपको characteristics of planning जो है वो describe करना है फिर उसके बाद write the various principles of planning planning के जो various principles है वो 6 marks में आपको लिखने हैं question number 2 में पूछा हुआ आपको अप्षिन में define material management material management आपको define करना है फिर उसके बाद B number के option में पूछा है discuss the process of material management six marks में आपको process of material management जो है उसे discuss करना है फिर C number में पूछा हुआ है right rules of material management material management के कौन-कौन से rules हैं उन्हें आपको explain करना है seven marks में अब caution number 3 देखेंगे caution number 3 में पूछा है A number के caution में पूछा है what do you mean by motivation motivation की motivation को define करना है two marks में फिर उसके बाद B number के option में पूछा explain in detail about theories of motivation जो भी motivation के theories हैं उन्हें explain करना है eight marks में question number 4 देखेंगे caution number 4 के A number के option में पुछा है what is guidance two marks में आपको guidance explain करना है B number के option में पुछा है discuss the process of counseling counseling कांसलिंग की जो भी process है उन्हें discuss करना eight marks में फिर उसके बाद question number 5 देख लीजिए question number 5 में आपको short note attempt करने है किसी 5 short note को आपको attempt करना है यहाँ पर six short note आप से पूछे जाए इनमें से किसी 5 को लिखना है ठीक है और जो एक short note रहेगा वह five marks कर रहेगा total 25 marks के short note है एंनमडर के option में तुछा हुआ है प्रिंशीप फूफ प्रीनजेमेंट n जन्जमेन्ट इनमबर की उप्शन में पुछ ओओ ए जियंड चार्ट की नमबर की option में पूछा है disaster management D number के option में पूछा हुआ accreditation E number के option में पूछा है reports F number के option में पूछा है qualities of a good leader यह पुरा 75 marks का question paper था यह question paper BU University का है यदि MPMS University के और question paper देखना चाहते हैं तो आप मेरे चैनल की playlist पर जाकर देख सकते हैं वहाँ पर मैंने सभी subject के previous year question paper upload किये हुआ है